नमस्कार दोस्तों, aaosikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं सिंगल कलर में ये खूबसूरत सा पैटर्न लाई हूँ। देखिए कितना सुंदर है, सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा। इसे आप जेंट्स स्वेटर में डाल सकते हैं, लेडीज़ कार्डिगन में, जैकेट में डालिए, चाहे बच्चों के स्वेटर में डालिए। आप इसे गर्ल्स cardigan में, बेबी cardigan में भी डालेंगे, ये अच्छा लगेगा। तो इसे बनाने के लिए हमें दो के मल्टीपल में फंदे चाहिए। डिज़ाइन बताने से पहले आपसे अनुरोध है कि यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। वीडियो और डिज़ाइन अच्छी लगे तो कृपया लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, हम डिज़ाइन बनाते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने 16 फंदे का बॉर्डर बना लिया है। अब ये डिज़ाइन का पहला लाइन है और सामने से है। यदि आपको अपने प्रोजेक्ट में फंदे बढ़ाने हो तो आप रॉन्ग साइड में सभी फंदे उल्टे बना लीजिएगा और इस लाइन में यानी रॉन्ग साइड में आपको फंदे बढ़ाने हो तो आप बढ़ा सकते हैं। आप रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे बुन लीजिएगा और इस लाइन में आप फंदे बढ़ा सकते हैं। तो सामने की तरफ से ये डिज़ाइन डलता है। तो डिज़ाइन का पहला लाइन और सामने से पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे। अब ऊन हमारा दूसरी तरफ है, उसे हम अपनी तरफ लाएंगे और एक बार और सिलाई में ऐसे घुमा लेंगे, यानी यहाँ पे ये जाली बनेगा। फिर दो फंदों को हम एक साथ लेंगे, एक और दो, और दोनों को एक साथ लेते हुए हम एक उल्टा फंदा बना लेंगे। अभी हमें इसे गिराना नहीं है, वापस हम हमारा ऊन हमारी तरफ है और सिलाई पे लपेट के हम इसे वापस अपनी तरफ लाएंगे। यानी यहाँ पे देखिए हमने ऊन को सिलाई पे लपेट लिया। अब फिर इन्हीं दोनों फंदों में हम एक बार और एक उल्टा फंदा बना लेंगे। अब इन, इसे हम गिरा लेंगे। फिर ऊन को हम लपेट के वापस अपनी तरफ लाएंगे। दो फंदों को एक साथ लेंगे और दोनों को एक साथ लेते हुए एक उल्टा फंदा बनाएंगे। वापस हम सिलाई में उनको लपेट के अपनी तरफ लाएंगे और इन्हीं दोनों फंदों में एक बार और एक उल्टा फंदा। अब इन्हें गिरा लेंगे। फिर उनको सिलाई में लपेट के अपनी तरफ लाएंगे। दो फंदों को एक साथ लेंगे और दोनों को एक साथ लेते हुए एक उल्टा फंदा बना लेंगे। अभी हमें इन्हें गिराना नहीं है, वापस हम सिलाई में उनको लपेट के अपनी तरफ लाएंगे और एक उल्टा फंदा इन्हीं दोनों फंदों में बना लेंगे।
हर बार हमें बुनने से पहले उनको लपेट के अपनी तरफ लाना है, यानी हम जाली दे रहे हैं। दो फंदों को लिया, उल्टा बुना, फिर लपेट के हम वापस अपनी तरफ लाएंगे, फिर इन्हीं दोनों में एक और उल्टा फंदा, फिर हम लपेट के वापस अपनी तरफ लाएंगे, दो फंदों को लेंगे, एक उल्टा फंदा बनाएंगे, लपेट के वापस उन अपनी तरफ लाएंगे, फिर इन्हीं दोनों फंदों में एक और उल्टा फंदा, लपेटा, दो फंदों को लिया, एक साथ लेते हुए एक उल्टा फंदा बनाया, उन वापस सिलाई पे लपेटा और इन्हीं दोनों फंदों में एक और उल्टा फंदा, उन लपेटा, दो फंदों को एक साथ लिया, उल्टा बुन लिया, लपेटा, फिर इन्हीं दोनों फंदों में एक और उल्टा फंदा। लास्ट फंदा एज स्टिच है, उन दूसरी ओर करेंगे, इसे हम सीधा बुन लेंगे। तो इस तरह ये हमारा पहला लाइन कंप्लीट होता है। अब हम आ जाते हैं रॉन्ग साइड में। पहला फंदा एज स्टिच है, इसे हम या तो उल्टा बुने या फिर स्लिप कर लें। अब देखिए हमने यहाँ पे दो फंदों से तीन फंदा बनाया है, तो क्या करेंगे, दो फंदों को हम एक साथ लेंगे और दोनों को एक साथ लेते हुए उल्टा बुन लेंगे। दो का एक किया। अब ये फंदा और हमने जो जाली दिया था, इन्हें दो, दो को एक साथ लेंगे और दोनों को एक साथ लेते हुए दो का एक कर लेंगे। तो चार से दो फंदे हो गए। फिर देखिए दो फंदों को लेंगे, एक दो, दोनों को एक साथ लेते हुए एक उल्टा फंदा बनाएंगे। फिर नेक्स्ट एक और दो, दो को एक साथ लेंगे और दोनों को एक साथ लेते हुए एक उल्टा फंदा बनाएंगे। नेक्स्ट दो फंदों को लेंगे, एक और दो, दोनों को एक साथ लेते हुए एक उल्टा फंदा। फिर दो फंदों को लेंगे, एक और दो, दो को लिया, एक उल्टा फंदा बनाया। नेक्स्ट एक दो, दो को लिया, एक उल्टा फंदा बनाया, एक दो, दो को लिया, एक उल्टा फंदा बना लिया। फिर नेक्स्ट एक दो को लिया और एक उल्टा फंदा। जितने फंदे हमारे अधिक हुए थे इस लाइन में वापस उतने ही फंदे हो जाएंगे। एक दो, दो को लिया, एक साथ लेके एक उल्टा फंदा बनाया। फिर नेक्स्ट एक और दो को लिया, एक उल्टा फंदा बनाया, एक दो को लिया, एक उल्टा फंदा बना लिया। फिर नेक्स्ट एक और दो को लिया और एक उल्टा फंदा बनाया। लास्ट फंदा एज स्टिच है, इसे हम उल्टा बुन लेंगे। तो हमने ये दूसरा लाइन भी कंप्लीट कर लिया। अब हम आ जाते हैं सामने की तरफ और ये हमारे डिज़ाइन का तीसरा लाइन है। तो पहला फंदा हमारा एज स्टिच है, इसे हम स्लिप कर लेंगे, अगले फंदे को सीधा बुन लेंगे। अब फिर हमारा पैटर्न यहाँ से शुरू हो जाएगा।
उनको लपेट के वापस अपने, उनको अपनी तरफ करेंगे और फिर इसे सिलाई में एक बार लपेट लेंगे। अब फिर दो फंदों को लेंगे। अब देखिए, एक और दो, दो को लिया, उल्टा फंदा बनाया, उन अपनी तरफ, फिर इन्हीं दोनों फंदों में एक उल्टा फंदा। पहली लाइन में हमने एक फंदा स्लिप किया था और फिर दो दो फंदों को हम लेके बनाते गए थे। तीसरी लाइन में हमने एक फंदा स्लिप किया, एक फंदा सीधा बुना और उसके बाद दो फंदों का हमारा पैटर्न शुरू हो जाएगा। उन सिलाई में चढ़ाकर वापस अपनी तरफ लाएंगे, दो फंदों को लेंगे। देखिए यहाँ जाली है, इन्हीं दोनों फंदों को हमें लेना है। एक फंदा इस डिजाइन से और एक फंदा दूसरी डिजाइन से। दो फंदों को हम एक साथ लेंगे, उल्टा बुनते हुए दो का एक करेंगे, फिर उन सिलाई में चढ़ाकर वापस अपनी तरफ लाएंगे, फिर इन्हीं दोनों फंदों में एक और उल्टा फंदा। अब इसे हम गिरा देंगे। अब देखिए, एक इस डिजाइन से और एक दूसरे डिजाइन से, दो फंदों को हम एक साथ लेंगे। इसके पहले उनको सिलाई में लपेट के वापस अपनी तरफ लाएंगे, दो फंदों को एक साथ लेंगे, उल्टा बुनते हुए दो का एक, फिर उन चढ़ा के वापस अपनी तरफ लाएंगे और फिर इन्हीं दोनों फंदों में एक और उल्टा फंदा। देखिए, बुनने से पहले हमें उनको सिलाई में चढ़ाकर वापस अपनी तरफ लाना है। दो फंदों को एक साथ लेंगे। देखिए, एक फंदा इस डिजाइन से, एक फंदा दूसरे डिजाइन से, जाली के ऊपर हमें बनाना है। एक लिया, दूसरा लिया, दोनों को एक साथ लिया, उल्टा बुन लिया। अभी इसे हमें गिराना नहीं है, उनको सिलाई में चढ़ाकर वापस अपनी तरफ लाना है। फिर इन्हीं दोनों फंदों में एक और उल्टा फंदा गिरा दिया। अब नया डिज़ाइन बनाने से पहले उनको हमें वापस अपनी तरफ लपेट के लाना है। दो फंदों को लेंगे, उल्टा फंदा बुन लेंगे, फिर उन चढ़ाकर वापस अपनी तरफ, फिर इन्हीं दोनों फंदों में एक और उल्टा। फिर नया डिज़ाइन बनाना है। उसके पहले हमें उनको सिलाई में लपेट कर वापस अपनी तरफ लाना होगा। दो फंदों को लेंगे, एक साथ लेते हुए एक उल्टा फंदा उन सिलाई में चढ़ाकर वापस अपनी तरफ लाएंगे, फिर इन्हीं दोनों फंदों में एक और उल्टा फंदा गिरा देंगे। उन दूसरी ओर लास्ट में दो फंदे बचे हैं तो इन्हें हम सीधा बुन लेंगे। तो हमने ये तीसरी लाइन कंप्लीट कर ली। अब हम आ जाते हैं रॉन्ग साइड में। पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, अगला फंदा देखिए ये सिंगल फंदा है, इसे हम उल्टा बुन लेंगे। अब फिर हमारा हमारा देखिए ये दो फंदों को लेंगे, एक और दो, दो को एक साथ लेंगे, एक उल्टा फंदा बना देंगे। नेक्स्ट एक और ये जाली वाला फंदा दो, दोनों को एक साथ लेंगे, एक उल्टा बना देंगे। फिर देखिए, फिर एक और दो, दो को लेंगे, एक उल्टा फंदा बना देंगे, यानी हमारा दूसरा लाइन ही है।
एक और दो, दो फंदों को लेंगे, एक और दो, दो फंदों को लेंगे, एक साथ लेते हुए एक उल्टा फंदा, देखिए एक और ये जाली वाला फंदा दो, दोनों को एक साथ लेंगे, एक उल्टा फंदा। तो चार लाइन का ये डिज़ाइन है और इन्हीं चारों लाइनों को हमें ऊपर ऊपर दोहराना है और ये खूबसूरत सा पैटर्न बनता चला जाएगा। एक और दो, लास्ट में दो फंदे हैं तो इन्हें हम एक एक करके बुन लेंगे उल्टा। ये हमारा डिज़ाइन बन गया। अब फिर हम यहाँ से फिर अपना पहला लाइन शुरू करेंगे, यानी पहले फंदे को स्लिप करेंगे, उनको अपनी तरफ करेंगे, फिर एक बार लपेट के आगे लाएंगे। अब देखिए ये जो जाली पड़ा है इसी के ऊपर हमें डिज़ाइन बनाना है। एक फंदा इस साइड से, एक फंदा इस साइड से, दोनों को एक साथ लेंगे और एक उल्टा फंदा बनाएंगे, उनको वापस चढ़ा के अपनी तरफ लाएंगे, फिर इन्हीं दोनों फंदों में एक और उल्टा फंदा, देखिए फिर उनको चढ़ाकर वापस अपनी तरफ लाएंगे, फिर इन दोनों फंदों को एक साथ लेंगे, एक उल्टा फंदा बनाएंगे, उन चढ़ाकर वापस अपने लाएंगे, फिर इन्हीं दोनों में एक और उल्टा फंदा। तो ये खूबसूरत सा देखिए जाली बनता चला जाएगा। तो फ्रेंड्स चार लाइन का ये रिपीटेड डिज़ाइन है और इन्हीं चारों लाइनों को हमें दोहराना है। तो ये खूबसूरत सा पैटर्न बनता चला जाएगा। सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है, पीछे से ऐसा। तो आशा है आपको पसंद आया होगा। Please like, share and subscribe. Thanks for watching.